नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे दिनांक 2 फरवरी के लिए 12 राशियों का राशिफल। उससे पहले आज के दिन के जो शुभ काल, जिसे हम विजय मुहूर्त भी कहते हैं, वो है दोपहर 12:41 से लेकर दोपहर 1:05 तक, और राहु काल जिसे हम अशुभ काल भी कहते हैं वो है सुबह 9 बजे से लेकर 10:30 तक। आज के दिन जो चंद्रमा, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन धनु राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा शनि के साथ युति योग करने जा रहा है, मंगल के साथ केंद्र योग करने जा रहा है, नेपच्यून के साथ लाभ योग करने जा रहा है और आज के दिन शुक्र और हर्षल के त्रिकोण योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए 12 राशियों का राशिफल क्या होगा उसके बारे में अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले राशि है मेष राशि। मेष राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके भाग्य स्थान में स्थित शुक्र आपके राशि में स्थित हर्षल के साथ नवपंचम योग करने जा रहा है। चंद्रमा और मंगल का केंद्र योग भी होने जा रहा है और चंद्रमा और नेपच्यून का लाभ योग भी होने जा रहा है। तो बहुत ही अच्छा और उम्दा दिन है आपके लिए। आपके जो माइंडसेट होगा वो बहुत अच्छा होगा, बहुत उत्साह और एनर्जी आप फील करोगे। तो ये जो बातें हैं आपके लिए बहुत ही अच्छी होगी। अगर आपकी शादी हुई है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनसे आपको बहुत अच्छी मदद मिल सकती है। मतलब जिस प्रकार से आप एक्सपेक्ट करते हो उसी प्रकार से जो मतलब परिस्थितियां हैं वो अच्छी लगेगी। क्योंकि हालांकि आपने पिछले 1 से 1.5 महीने में आपने देखा होगा कि आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हार्मनी जो आप चाहते हैं उस तरह से नहीं बन रहे, लेकिन आज का दिन पूरी तरह से अलग होगा। हालांकि आने वाले दिनों में आप देखोगे कि आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनसे उनके साथ आपकी हार्मनी बहुत ही अच्छी हो रही है, जो कि बात बहुत अच्छी है। दूसरी महत्वपूर्ण बात, अगर आपके जो फैमिली मेंबर, ये मैं खास करके जो गृहिणी वर्ग है उनके लिए बोल रहा हूँ, अगर आपके जो घर वाले हैं या फिर फैमिली के सदस्य हैं, कौटुंबिक सदस्य, उनसे कुछ अनबन हो रही है या फिर उनके कुछ प्रॉब्लम हो रहे तो आज का दिन पूरी तरह से अलग होगा। बहुत अच्छी तरह से आज आपका हार्मनी उनमें डेवलप हो जाएगी। बहुत ही अच्छा और शुभ और सुंदर दिन आपके लिए, उसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वह है वृषभ राशि। वृषभ राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, वहीं पर स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा नव केंद्र योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा नव पंचम योग करने जा रहा है और आपके भाग्य भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बात आज के लिए सेहत के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है। सेहत के संदर्भ में थोड़े बहुत कॉम्प्लिकेशंस आप या प्रॉब्लम आप क्रिएट हो सकते हैं। अगर आप शादीशुदा हो तो आपके जो इन-लॉज जिसे हम बोलते हैं, ससुराल के लोग जो बोलते हैं, उनके साथ थोड़ी बहुत तकरार हो सकती है। हालांकि तकरार नहीं कह सकते, लेकिन उनके विषय में, उनके बारे में कुछ नेगेटिव समाचार या फिर न्यूज़ आपको आज सुनने में आ सकते हैं, जिसकी वजह से आपका जो माइंडसेट है वो थोड़ा उनके लिए थोड़ा सा अलग होने की संभावना है। इसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है, खास करके सेहत के बारे में थोड़ा ध्यान दीजिए। और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात, आज आपको अनएक्सपेक्टेड जो पैसे बोलते हैं, मनी बोलते हैं, लाभ जो है वो आज आपको होने की बहुत ही ज्यादा संभावना है। तो उसके लिए पूरी तरह से तैयार रहना। आज का जो आपका दिन है, यदि भी चंद्रमा आपके अष्टम भाव में है लेकिन अच्छा ही होगा। इसके बाद की जो राशि है वह है मिथुन राशि। मिथुन राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित चंद्रमा, वहीं पर स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है और आपके दशम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो मोटे तौर पर देखा जाए तो आज का आपका दिन बहुत अच्छा होगा। खास करके जो विवाहित व्यक्ति है उनके लिए बहुत अच्छा होगा, उनके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनसे बहुत अच्छी हार्मनी होगी। और दूसरी बात, जो बिजनेस में है, मतलब रिलेशन पार्टनरशिप के बिजनेस में है, उनके लिए भी आज का दिन बहुत ही अच्छा साबित होगा। जो व्यक्ति किसी कला से रिलेट करते हैं, मतलब आर्टिस्टिक का फील्ड से रिलेट करते हैं, उनके लिए भी कुछ अच्छी बातें आज के दिन हो सकती है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनसे आपको अच्छी तरह से मदद मिल सकती है। तो मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो आज का आपका दिन होगा वो बहुत ही अच्छा और शुभ होगा। जो गृहिणी है उनके लिए भी, मतलब अगर उन्होंने कुछ रिक्वेस्ट या डिमांड की है तो आज के दिन आपकी पूरी हो सकती है। और जो विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए भी आज का दिन बहुत ही अच्छा साबित हो सकता है। इसके बाद की जो राशि है वह है कर्क राशि। कर्क राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण और वहीं पर स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। और आपके दशम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह जो दशम भाव में स्थित हर्षल के साथ आपके षष्ठ भाव का जो शुक्र है वह शुक्र नवपंचम योग करने जा रहा है। तो पहली बात तो यही है कि अगर आज के दिन किसी भी प्रकार के हेल्थ के इश्यूज अगर आपको लगते हैं, आपके जो स्वास्थ्य है उसके बारे में अगर कुछ कॉम्प्लिकेशंस आपको लगते हैं तो जल्दी से उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है, क्योंकि ये जो हेल्थ इश्यूज है, आपके स्वास्थ्य के बारे में जो प्रॉब्लम्स आएगी या फिर व्याधि रहेगी, उसके कुछ लक्षण आपको अगर दिखाई दे रहे हैं तो उसके ऊपर काम करना बहुत ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि उसके प्रॉब्लम्स आपको आने वाले कुछ दिनों में दिख सकते हैं। दूसरी बात, जहां पर आप काम करते हैं, अगर यदि आपकी नौकरी है, कोई व्यवसाय कर रहे हैं, तो वहां पर की जो महिला वर्ग है उनसे आपको आज अच्छी तरह से मदद मिल सकती है, जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छी साबित हो सकती है। और दूसरी बात, जो पूरा दिन होगा, यदि भी चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में तो अच्छा ही जाएगा, ज्यादा कुछ प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशन वाली बात नहीं होगी। जो महिला वर्ग है उनके लिए थोड़ा बहुत स्ट्रेसफुल रह सकता है, सेहत के बारे में ध्यान दीजिए। और विद्यार्थी वर्ग के बारे में अगर कहा जाए तो किसी भी प्रकार के रिस्क आज के दिन नहीं लेना, उल्टी सुल्टी बातें नहीं करना, आप उसमें फंस सकते हो।
इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके सप्तम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो बहुत बहुत ही अच्छा और शुभ दिन है आपके लिए। लकी डे जिसे कहते हैं वो आज के दिन हो सकता है। हालांकि जो व्यक्ति आध्यात्मिक मार्ग में है या फिर किसी भक्ति मार्ग से जुड़े हुए हैं तो उनके लिए आज का दिन बहुत ही शांततामय बीतने वाला है। जो लोग शेयर मार्केट से डील करते हैं उनके लिए आज का दिन लकी हो सकता है। वो जो व्यक्ति है उसका पूरी तरह से लाभ ले सकते हैं। जो व्यक्ति कला से जुड़े हैं उनके लिए भी आज का दिन अच्छा है। आज आप कहीं पर पिकनिक का कोई योजना या फिर प्लान बना सकते हो या फिर पिकनिक पे जा भी सकते हो। तो वैसे दिन जो है आपका बहुत अच्छा है। जो गृहिणी वर्ग है उनके लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा हो सकता है। आपके जो संतान है उनसे आपको कुछ अच्छी खबर मिल सकती है जो कि बहुत ही अच्छी होगी और खास करके जो विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा साबित होगा। उसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपका चतुर्थ भाव का जो शुक्र है वह शुक्र आपके अष्टम भाव में स्थित हर्षल के साथ नवपंचम योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित जो मंगल है वह मंगल आपके सप्तम भाव में स्थित मंगल आपके चतुर्थ भाव में स्थित शुक्र के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। तो आज का जो आपका दिन होगा, पहले बेसिक काम तो आप यही करोगे, पूरी तरह से घर पर बैठना, आराम करना या आप करोगे और आपका आराम भी हो जाएगा। क्योंकि हालांकि कल एक दो दिन में आपने ऐसी बात सोची थी नहीं, लेकिन आपको आराम नहीं मिला था, लेकिन आज आप पक्का वो ऐसा सोचोगे घर पर रहो या फिर घर के जो मामले उसके ऊपर ध्यान दो, थोड़ा आराम करना। बेसिक स्ट्रक्चर तो यही होगा कि आप आज थोड़ा आराम किया जाए और वह आराम भी आपसे होगा जरूर। तो मेरे ख्याल से पूरी तरह से शांततापूर्वक आपका दिन बीतने वाला है। आपके घर के जो महिला सदस्य हैं उनसे आपको कुछ अच्छी खबर या न्यूज मिल सकती है, बहुत अच्छी बात है। और जो गृहिणी वर्ग है उनके लिए भी खास करके आज का दिन अच्छा होगा। जो आप मांग रहे हो, जो आपकी रिक्वेस्ट है वो आज के दिन पूरे हो सकती है। तो मेरे ख्याल से बहुत ही अच्छा दिन आपके लिए होगा। जो विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए खास करके आपकी जो आप जिस प्रकार की विद्या ले रहे हो उसके ऊपर थोड़ा सा फोकस करना आवश्यक है, क्योंकि आज का दिन आपका आलस्य में बीत सकता है। इसके बाद की जो राशि है वह है तुला राशि। तुला राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित हर्षल के साथ आपके तृतीय भाव में स्थित जो शुक्र है वह शुक्र नवपंचम योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके षष्ठ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है।
बहुत ही अच्छा और शुभ दिन आपके लिए है। पूरी तरह से जिस विषय पर काम करते हो उसी के ऊपर आप ध्यान फोकस करोगे तो जिसके रिजल्ट्स है वो भी बहुत बहुत अच्छे आएंगे। फाइनेंशियल स्टेटस के बारे में देखा जाए तो भी बहुत ही अच्छा आपका दिन होगा। आपका मतलब बहुत दिनों से अगर आप किसी विषय पर सोच रहे हो और वो इंप्लीमेंट के बारे में सोच रहे हो तो वह आज के दिन हो भी जाएगा। उसके बारे में कुछ अच्छे आपको रिजल्ट्स मिल सकते हैं और आज आपको कुछ अच्छे से आइडियाज भी आ सकते हैं जो कि आपके करियर से रिलेट करने वाले हैं, या फिर भविष्य में किसी योजना पर अगर आप काम कर रहे हो उसके बारे में कुछ अच्छी घटनाएं हो सकती है। अगर आप ऐसे कुछ खबर के लिए रुके हो कि जो कि बहुत दिनों से नहीं आ रही है तो आज के दिन वो पक्की आ जाएगी, जिसकी वजह से आपका जो पूरा स्ट्रेस है वो निकल जाएगा। तो बहुत बहुत ही अच्छा स्ट्रेसफुल नहीं, स्ट्रेस नील आपका जो दिन है वो होगा। बहुत ही अच्छा दिन है। जो गृहिणी वर्ग है उनके लिए भी आज का दिन हालांकि पूरी तरह से आप काम करोगे लेकिन पॉजिटिव होगा, बहुत अच्छा होगा। खास करके विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए भी आज का दिन बहुत ही अच्छा और शुभ साबित होने वाला है। इसके बाद की जो राशि है वह है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शनि के साथ ये चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव का जो शुक्र है वह शुक्र आपके षष्ठ भाव का जो हर्षल है उसके साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित मंगल के साथ आपके द्वितीय भाव का जो चंद्रमा या चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो मोटे तौर पर देखा जाए तो फैमिली के जो खर्चे होंगे वहां पर आज आपका मतलब फोकस होगा और वहीं पर कुछ कुछ खर्चे हो सकते हैं और उस खर्च मतलब पैसे खर्च होने के बाद थोड़ा बहुत आप स्ट्रेस फील कर सकते हो। मतलब ये बात आपको नहीं जचेगी कि पैसे अननेसेसरी आप खर्चे कर रहे हो, लेकिन आपको वो करने होंगे। मोटे तौर पर देखा जाए तो नॉर्मल दिन होगा। पैसों के बारे में देखा जाए तो थोड़ा बहुत जैसे कि मैंने कहा कि खर्च होने के कारण आपका जो मूड होगा वो इतना अच्छा नहीं होगा। गृहिणी वर्ग के लिए भी देखा जाए तो जिस प्रकार से आप मांग रहे हैं, जिस प्रकार से आप एक्सपेक्ट कर रहे हो उससे आपकी जो इच्छा है वो आज के दिन पूरे होने की संभावना थोड़ी कम दिखाई दे रही है। लेकिन मोटे तौर पर देखा जाए तो दिन वैसे नॉर्मली होगा और जो विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए भी जो दिन है वह नॉर्मल ही होगा। इसके बाद की जो राशि है वह है धनु राशि। धनु राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके राशि में स्थित शुक्र के साथ आपके पंचम भाव का जो हर्षल है वह हर्षल नवपंचम योग करने जा रहा है। तो आज का दिन बहुत ज्यादा स्ट्रेस नहीं कहूंगा, लेकिन आप बहुत ज्यादा चिंतन भरा दिन होगा। मतलब बहुत ज्यादा सोचेंगे किस तरह से लाइफ चल रही है आपको किस, क्योंकि आपकी राशि 7.5 में है, चंद्रमा और शनि की युति भी है, तो आज का दिन है बहुत ज्यादा सोचने में जाएगा और कई तौर पर यह जो सोच है आपकी थोड़ी बहुत निगेटिव होने की संभावना है। हालांकि आपका जो नेचर है, स्वभाव है, वो नेगेटिवनेस नहीं लाता, पॉजिटिव होता है नॉर्मली। लेकिन जैसे ही आपकी राशि 7.5 में गई है तो इतनी घटनाएं आपके साथ गलत हो रही है जिसकी वजह से आप थोड़ा बहुत चिंतन करोगे। चिंतन मैं बोल रहा हूँ, स्ट्रेस नहीं बोल रहा हूँ। तो क्या करना चाहिए, किस तरह से करना चाहिए, इसका पूरी तरह से आप जायजा लोगे कि हालांकि आपको किस मकाम पर पहुंचना है, क्या करना है, कौन से एक्शन लेने हैं, इसके बारे में पूरा जो आपका दिन होगा उसी के बारे में बीतने की बहुत ज्यादा संभावना है।
इसके बाद की जो राशि, हालांकि ये जो बात है वो गृहिणी वर्ग और विद्यार्थी वर्ग के लिए भी होगी। इसके बाद की जो राशि है वह है मकर राशि। मकर राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित शनि के साथ ये चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित मंगल के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ ये चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। और आपके व्यय भाव का जो शुक्र है वह शुक्र आपके चतुर्थ भाव का जो हर्षल है उसके साथ नव पंचम योग करने जा रहा है। तो आज का आपका दिन है वो सही मायने में देखा जाए तो थोड़ा सा स्ट्रेसफुल होगा। हालांकि स्ट्रेस लेने के लिए कुछ ऐसी घटनाएं नहीं होंगी, लेकिन ऐसी कोई बात इसके पहले घट चुकी होगी जिसके बारे में आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हो और आपके जो रिलेशनशिप है, मतलब आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनसे भी कुछ बात पे अनबन हो सकती है जिसका बहुत ज़्यादा आप स्ट्रेस ले सकते हो। मेरे ख्याल से स्ट्रेस लेने की ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, क्योंकि एक दो दिनों के बाद ये जब बातें पूरी तरह से नॉर्मल भी हो जाएगी। तो ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना, अगर स्ट्रेस ले तो बात और ज़्यादा बिगड़ सकती है, इसके बारे में ध्यान देना थोड़ा आवश्यक है। बाकी का जो दिन होगा, हालांकि आज ही के दिन रुकिए, इसके बाद के जो दिन होंगे वो धीरे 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 नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। तो किसी भी प्रकार के स्ट्रेस नहीं लेना, किसी भी प्रकार के नेगेटिव या गलत डिसीजन नहीं लेना। अगर डिसीजन लेना है एक दिन के लिए रुकिए, उसके बाद ही डिसीजन लेना। महिला वर्ग के लिए बारे में भी अगर सोचा जाए या फिर गृहिणी वर्ग के बारे में भी सोचा जाए तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनसे आपको अच्छी तरह से आप मदद नहीं मिल सकती, तो उसके ऊपर ज़्यादा सोचना नहीं। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वही पर स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन होगा आपका वो थोड़ा शांततापूर्ण होगा। जहां पर आप काम करते हैं वहां पर का जो स्ट्रेस होगा वो थोड़े आपके मन में होगा कि किस तरह से काम किया जाए, कैसे वो काम निपटाया जाए, तो वो स्ट्रेस आपको आज लगेगा। आपका जो ध्यान होगा वो काम की तरफ ज्यादा होगा। अगर आपका बिजनेस हो तो वहां पर भी आप ज्यादा सोच सकते हो। हालांकि ऐसी कोई बड़ी या प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशन वाली बात नहीं होगी। आज के दिन आपको आपके जो मित्र परिवार होंगे उनसे कुछ अच्छे लाभ हो सकते हैं। यह बात बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब आपके मित्र परिवार में अगर कोई मतलब स्त्री है या फिर फीमेल्स है, तो उनसे आपको अच्छी तरह से आज के दिन लाभ मिल सकते हैं, या फिर ऐसी कोई सलाह मिल सकती है जो कि आपको आने वाले फ्यूचर में अच्छी साबित हो सकती है, या फिर पुराने जो कोई दोस्त है वह आज आपसे मिल सकते हैं। पैसों के बारे में अगर कुछ प्रॉब्लम्स या कॉम्प्लिकेशन है तो आज के दिन पूरे हो जाएंगे। अगर आपके लाभ के बारे में कुछ ऑब्स्टेकल्स वगैरह थे तो आज पूरे नॉर्मल होने के चांसेस है। तो आज के लिए आपका दिन बहुत ही अच्छा होगा। जो महिला वर्ग है या फिर गृहिणी वर्ग है या फिर विद्यार्थी वर्ग है, उन सभी के लिए आज का दिन वैसे नॉर्मल ही होगा। इसके बाद की जो राशि है वह है मीन राशि। मीन राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, वहीं पर स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है और आपके राशि में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में जो शुक्र है वह शुक्र आपके द्वितीय भाव का जो हर्षल है उसके साथ नव पंचम योग करने जा रहा है। तो आज का जो आपका दिन होगा वो थोड़ा सा जहां पर आप काम करते हो, व्यवसाय करते हो, बिजनेस करते हो, वहां पर जो भी व्यक्ति होंगे उनके साथ आज आपकी तकरार होने की चांसेस है। हालांकि आपकी जो राशि है वो ज़्यादा तकरार नहीं करती, लेकिन कोई छोटी मोटी ऐसी बातें हो सकती है जिसके से आपका मूड चला जा सकता है, आप थोड़ा बहुत भावनाशील हो सकते हो और जिसका परिणाम यही होगा कि थोड़े बहुत नोक झोंक हो सकती है, नोक झोंक थोड़ी बढ़ सकती है, लेकिन आपके भाग्य भाव का जो गुरु है वो गुरु इस बात के लिए आपको ज़्यादा प्रॉब्लम में नहीं लाएगा। तो मेरे ख्याल से ऐसी कोई बात हो तो थोड़ा शांत रहिए। अगर ऐसी कोई सिचुएशन भी क्रिएट हो जाए तो थोड़ा शांत हो जाए, उसके मतलब कल का जो दिन है उस दिन में उसके बारे में कुछ सोचो या फिर उससे कुछ अच्छे नतीजे आ सकते हैं, लेकिन आज ऐसी कोई भी बात नहीं करना। हालांकि आप जहां पर काम करते हो वहां पर की जो महिला वर्ग है उनसे आपको कुछ अच्छी मदद भी मिल सकती है आज के दिन। तो मेरे ख्याल से ऐसे कोई ज़्यादा या प्रॉब्लम या ऐसे कुछ क्रिटिकल सिचुएशन में नहीं जाना या फिर डिसीजन नहीं लेना और खुद को नहीं कोसना। हालांकि आपकी जो राशि है खुद को ज़्यादा कोसती है अगर कुछ ऐसे नेगेटिव कॉम्प्लिकेशंस आ जाए तो। और जो महिला वर्ग है उनके लिए भी वैसे दिन सामान्य हो गया, जैसे मैंने अभी कहा कि थोड़ा बहुत आप जैसा चाहते हो उसी प्रकार से दिन नहीं होगा, तो ज़्यादा स्ट्रेस या टेंशन नहीं लेगा। नॉर्मल डे है, एक दिन के लिए रुकना, आगे का जो दिन होगा नॉर्मल ही होगा। विद्यार्थी वर्ग के लिए भी वैसे देखा जाए आज का दिन है वो सामान्य ही होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक 2 फरवरी के लिए 12 राशियों का राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, इसके बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है BrahmandsiddhiAstro, इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना, जिसकी वजह से अपने चैनल के नए नए वीडियो जो हर दिन अपलोड होते हैं उसके लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगी। धन्यवाद।